Good morning. तो हम सभी लोग प्रोज सेक्शन में बने हुए हैं। आज फिर एक ऐसे ले रहे हैं जिसका नाम है India through a traveller eyes, यानी भारत एक यात्री के नज़र से, एक यात्री के नज़र में कैसा है, एक यात्री की आंखों में कैसा लगा, वो अपनी आंखों से देखने के बाद क्या-क्या महसूस की, उसी का समावेश है। संक्षिप्त विवरण पहले दे रहे हैं हिंदी में, फिर इंग्लिश में, फिर लाइंस को बताएंगे, फिर ऑब्जेक्टिव्स। टाइम लगेंगे, लेकिन पैसेंस रख करके सुनिए, समझिए। और ठीक चार पाँच दिन के बाद आपके हम पुनः शॉर्ट क्वेश्चंस, एक्सप्लेनेशन वगैरह देंगे। बुक के लाइन तो ऐप पर चलते ही रहते हैं, आप लोग बस बने रहिए। आइए चलते हैं। India through a traveller's eyes Pearl S Buck के द्वारा लिखी हुई एक निबंध है। पर्ल एस बक अमेरिका में अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में, 1892 में पैदा हुई थी, लेकिन इनका अधिकांश समय चाइना में बीता, अधिकांश समय चीन में बिताई और अपनी शिक्षा समाप्ति के बाद चाइनीज यूनिवर्सिटी में, यानी चाइना यूनिवर्सिटी में ही पढ़ाने लगी, टीचिंग करती थी। ट्रेवलिंग, यात्रा करने से इनको बहुत लगाव था, बहुत रुचि थी और यात्रा के बाद वे उनके बारे में बड़ी इंटरेस्ट के साथ लिखते भी थे। इन्होंने 1931 में गॉड्स अर्थ चाइना पर में एक उपन्यास लिखा और इंडिया के बैकग्राउंड में, यानी इंडिया के पृष्ठभूमि के बारे में भी एक उपन्यास लिखा था, कम माय बिलवेड। लेकिन आप जान लो कि प्रेजेंट जो India through a traveller's eyes lesson है वह माय सेवरल वर्ल्ड से निकाली गई है, उससे ली गई है। अतः हम लोग सभी लोग ध्यान से देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से समझेंगे। ये उपन्यास के लिए जानी जाती हैं। यूं कुछ दिन शुरू में जर्नलिज्म या जर्नलिस्ट का काम भी की थी, जर्नलिज्म भी थी, की थी। अब उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में इनको नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था लिटरेचर के लिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि a lesson India through a traveller eyes, Bharat एक यात्री के नज़र में, यात्री की दृष्टि से, यात्री की आंखों से ऐसे जो है निबंध और पर्ल एस बक के द्वारा लिखी गई। बाय बर्थ वो अमेरिकन थी, अधिकांश समय चीन में बिताई, लेकिन इंडिया आने की उनमें बहुत उत्सुकता थी। इंडिया के बारे में अपने भारतीय पारिवारिक चिकित्सक से और माता-पिता से जानकारी लेती थी। इंडिया के बारे में बहुत नॉलेज जुटाई थी और साथ ही साथ इंडिया के उस चीज के बारे में भी जानकारी ली जो बुद्ध और बुद्धिस्ट से संबंधित था। ये जब आती है भारत तो हिस्टोरिकल प्लेसेस जैसे कि द ताज है, फतेहपुर सिकरी इत्यादि, लेकिन इसको ही भ्रमण करने वो नहीं आई थी, वो मूल रूप से आई थी भारत को इसलिए भ्रमण करने जो है कि सच्चाई को जानेंगे, यहाँ के बारे में हम, इसके पृष्ठभूमि के बारे में हम पता लगाएंगे, इसके रहन सहन कल्चर, इसकी क्या है आबो हवा, और आबो हवा से मतलब यहाँ के रहन सहन स्टैंडर्ड क्या है, लिविंग स्टैंडर्ड क्या है, उसको जानने के लिए, लोग कैसे हैं, उनमें क्या क्या है, ये सब जानने के लिए। आप सभी जान लो, जब भारत के बारे में अध्ययन करी तो पाई भारत बहुत महान लोगों को पैदा किया, चाहे पंडित नेहरू हो, विजय लक्ष्मी पंडित हो, जो प्रथम भारतीय महिला थी, यूएनओ की प्रेसिडेंट भी रही। भारत अपनी पहचान पूरे विश्व में बनाया, विश्व को प्रभावित किया। ये जब भारत में भ्रमण करती हैं तो देखती है, चाहे कश्मीर हो या दक्षिण भारत हो, यहाँ के लोगों के रंग वर्ण को देखकर भी आश्चर्य करती हैं कि कितने ह्यूज हैं, कुछ अत्यंत गोरे हैं तो कुछ अत्यंत काले हैं। ये मल्टी कलर के देश में आकर के थोड़ी सी आश्चर्यचकित भी हुई, परंतु मेन रूप से आई थी इंडियन इंटेलेक्चुअल से मिलने के लिए, बुद्धिजीवियों से और इंडियन पीजेंट्स किसानों से। वो तुलना भी की भारतीय किसानों की तुलना चीन के किसानों से की, और पाई कि भारतीय किसान चीन के किसान से अत्यंत गरीब थे।
ये यह भी देखी कि भारतीय लोगों में राजनीति की भावना थी। ये लोग इम्पैशन थे, अधीर थे, व्याकुल थे ब्रिटिश साम्राज्यवाद को हटाने के लिए, आज़ादी को पाने के लिए, और इन्होंने ब्रिटिश हुकूमत को उखाड़ने के लिए, ब्रिटिश शासन को हटाने के लिए, आज़ादी पाने के लिए गांधी जी के नेतृत्व में लड़ा और इसे जीता अहिंसा के बल पर में। कि भारतीय लोग को वो सलाह भी देती हैं कि देखिए सब चीज़ के लिए ब्रिटिश के लोगों पर ही ब्लेमिंग नहीं करना है, दोषारोपण नहीं करना है। जब भारतीय ग्रामीण इलाका का भ्रमण की तो पाई कि भारतीय लोग बहुत गरीब होते हैं, खास करके भारतीय किसान। बुद्धिजीवियों से अलग मिली, किसानों से अलग मिली, लेकिन देखिए छोटे छोटे कमरों में, छोटे छोटे घरों में रहते थे। ये किसान लोग या भारत के प्राय लोग दूसरों की मदद करने में विश्वास रखते थे। भारतीय ग्रामीण एरिया को जब भ्रमण की तो इनकी एक्सपीरियंसेस, अनुभव जो थे, बड़ी कष्टदायी हुए, दुखदायी हुए। रियली भारतीय गांव में गरीबी थी जो इन्होंने देखा। लोगों में उत्साह नहीं थे, लोग आलसी हो चुके थे, लोग भागवादी थे, धार्मिक प्रवृत्ति के थे और सादा जीवन उच्च विचार के शौकीन थे। Fond of clean habits and simple food. महान लोगों के प्रति इनकी श्रद्धा भी बहुत थी। ये धार्मिक प्रवृत्ति के थे ही और हर वक्त अपनी आवाज में वजन रखते थे, जो बोलते थे वो करना चाहते थे। लेखिका लड़कियों को देखकर भी स्तब्ध रह गई कि यहाँ की लड़कियां बहुत कम उम्र में माताएं बन जाती थी, शुरुआती उम्र में तेरह, चौदह, पंद्रह में। It means बाल विवाह यहाँ होती थी। ये लेखिका यह भी देखती हैं कि भारत ही ऐसा देश है जहां पर मैं ग्रामीणों के द्वारा बहुत इन्हें सम्मान मिला। भारत ही ऐसा देश है जहां बड़े लोगों की रिस्पेक्ट छोटे के द्वारा, यंगर्स के द्वारा बहुत ज़्यादा की जाती है, चाहे एल्डेस्ट हो या एल्डर हो, उनकी मान सम्मान आदर जितना भारत में होता है उतना और कहीं विरले मिलेगा।
इंडियन स्टाइल ऑफ ईटिंग से भी बहुत प्रभावित थी, जो भारतीय खाने की शैली में केला के ताज़ा हरे पत्ते पर खाना खिलाया गया था और पानी मिट्टी के बर्तन में अर्थन पॉट में दी गई थी। लेखिका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ खाई, बड़ी प्रसन्न हुई। और लेखिका कहती हैं, मैं तो शोकित थी भारतीय को की हालत को देख करके, अंग्रेजी उपनिवेशवाद के बुरे प्रभाव को देखकर भी शोकित हो गई थी। ये उपनिवेशवाद भारतीयों को पस्त कर दिया था, कमजोर कर दिया था, प्रोत्साहित कर दिया था। ब्रिटिश रूलर्स कॉमन भारतीय लोगों के आत्मा को मार दिया था। वही लोग उनके शोषण करते थे, कल्याण का कार्य नहीं करते थे। भारत में उस समय बेरोजगारी थी, भारतीय लोग उनके गुलामों की तरह उनके द्वारा व्यवहार किए जाते थे। ये सारी चीज लेखिका अपनी आंखों से देखी और इस निबंध में वर्णन करी। Now try to listen to me once again. As we know that India through a Traveller's Eyes is a good essay written by Pearl S. Buck. She was born in America in 1892, but she spent her much time in China. After finishing her education, she began to teach in Chinese university, it means China University. She had much interest in traveling and she traveled in many countries but wrote about them with interest. Her famous works, works are God's Earth, a novel in China, and Come My Beloved, India with India and its background. But this lesson, India Through a Traveler's Eyes, has been taken from my several worlds. She is known for novels, but in the beginning she worked as a journalist also. She received the Nobel Prize for Literature in 1938 and she died in 1973. उन्नीस सौ तिहत्तर में वो मर गई।
Now, summary. As we know that India Through a Traveler's Eyes has been written by Pearl S. Buck. She was an American by birth, but she spent her much time in China. She wanted to visit India. She knew many things about India from her Indian family doctor and parents. She knew about Buddha and Buddhism also. When she came to India, she visited many historical places, but she wanted to visit to know its reality. She met many intellectuals and peasants also in India. She saw that they lived in small houses and rooms. She compared the Indian peasants with Chinese peasants and said that Indian peasants were poorer than the Chinese peasants. She found that Indians had much interest in politics. They wanted freedom and they won it under the leadership of Gandhiji. They won it by the help of non, help of non-violence. She advised Indians not to blame only Britishers for everything. When she visited rural India, her experience was sad and disturbing. She saw poverty in Indian villages. She saw that peasants were very poor. They had no zeal. They became very lazy and fatalist. They were religious minded and they were fond of simple food and clean habits. They were always ready to help the needy persons, and their voice carried weight because they were honest, they were civilized and cultured. No. And being religious minded, they didn't want to harm or hurt anybody.
She saw that girls became mothers at the earliest age and she observed many things in India. She was really very much pleased with the Indian style of eating because food was served on fresh green banana leaves and water in the earthen pot. Water in the earthen pot, मिट्टी के बर्तन में। She came to India to know its reality. She saw that the eldest person was respected by the youngers very much in India. And she was really shocked at the evil effect of English colonialism. Colonialism made Indians inverted. No. पस्त कर दिया था, मेड वीकेंड, कमजोर बना दिया था, यानी weakened Indians. She saw that they exploited them. They didn't work for the welfare of Indians. Indians were treated as their slaves. There was unemployment in India and the spirit of common people was killed by them. The author saw the things with her own eyes and described in her essay. हम लोगों ने देखा, अब इसको एक बार फिर लाइन बाय लाइन लेकर चलते हैं और तब फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। कंप्यूटर जिसको बढ़ाइए, आगे चलिए। थोड़ा सा मैं छोटा कर लेता हूँ, यस कटे नहीं। पहले पर्ल एस के बारे में हम जान लें, पर्ल एस बक के बारे में। पर्ल एस बक राइटर का नाम है, ऑथरेस का नाम है लेखिका का। पर्ल एस बक यानी एक अमेरिकन राइटर थी, अमेरिकन नॉवलिस्ट थी, लेकिन मैं यहाँ चल रहा हूँ, Pearl S Buck was born in America in 1892, अठारह सौ बिरानवे में अमेरिका में जन्मी थी। But she spent her much time in China, अधिकांश समय चीन में बिताई। आफ्टर फिनिशिंग हर एजुकेशन, अपनी शिक्षा समाप्ति के बाद she began to teach in China University, China University में पढ़ाने लगी। She had much interest in travelling, और उनको बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग में इंटरेस्ट था, रुचि थी। She wrote about her travelling in different countries, अलग-अलग देशों में ट्रैवलिंग के बारे में वो लिखी भी, जहाँ जहाँ ट्रैवलिंग की इंटरेस्ट के साथ लिखी। She received the Nobel Prize in 1938, 1938 में उनको नोबेल पुरस्कार भी मिला। But her famous works are, उनकी प्रसिद्ध कृतियां थी यह द गॉड्स अर्थ 1931 में लिखी थी 1931, और novel on China and Come My Beloved with India as background. She is known for her novels, वो अपने नॉवल के लिए जानी जाती हैं। And this lesson had been taken from, या निकाला गया था या हैज बीन निकाला गया है कहाँ से, माई सेवरल वर्ल्ड से। And she died in 1973, 1973 में मर गई। अब कहानी को फिर से दोहरा देते हैं। <clears throat> Summary, India through a traveller's eyes has been written by Pearl S Buck. India through a traveller's eyes Pearl S Buck के द्वारा लिखी गई है। She was an American by birth, जन्म से अमेरिकन थी, but she spent her much time in China, अधिकांश समय चीन में बिताई। She knew many things about India from her Indian family doctor, अपने भारतीय पारिवारिक चिकित्सक से वो बहुत चीज जानी, एंड हर पेरेंट्स, अपने माँ बाप के से भी, आल्सो मैंने भी। She visited many, sorry, she knew about Buddha and Buddhist also, वो बुद्ध और बुद्धिस्ट के बारे में यानी बौद्ध धर्म के बारे में भी जानी। And she visited many historical places also, बहुत सारी ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण भी की, जैसे ताजमहल हुआ, फतेहपुर सिकरी हुआ इत्यादि। लेकिन उसी को भ्रमण करने नहीं आई थी, वो इंडिया के रियलिटी को देखने आई थी। आइए, she but she wanted to visit India to know its reality, लेकिन इसके सच्चाई को जानने के लिए इंडिया का विजिट करी थी। And she saw different people and hues, बहुत सारे लोगों को और उनके वर्णों को, रंगों को देखी थी वो, चाहे वो कश्मीर में काफ़ी क्रीमी कलर के गोरी को देखी हो, गोरे लोगों को, या फिर दक्षिण भारत में अफ्रीका की तरह काले लोगों को। बहुत ही इनको अच्छा लगा था, यहाँ तो मल्टी कलर के लोग हैं। आगे आइए, The author said that, लेख का सॉरी छूट गया था एक line, and wrote about them with interest, और इंटरेस्ट के साथ उसे लिखे भी। The author said that, लेखा बोले कि India had produced so many great persons, कि भारत ने बहुत सारे महान लोगों को पैदा किया था। नहीं, अब पैदा किया है वास्तव में, चाहे पंडित नेहरू हो, विजयलक्ष्मी पंडित हो या जो भी हो। They had influenced the world, उन्होंने दुनिया को प्रभावित किया था। The authors met intellectuals and peasants, लेखिका बुद्धिजीवियों से और किसानों से मिली। They lived in small rooms and houses, वे छोटे छोटे कमरों और घरों में रहते थे। And she compared the Chinese peasants with Indian peasants and found that the Indian peasants were poorer than the Chinese peasants. कि और पाई की जब तुलना की भारतीय किसानों की चीनी किसानों से, तो पाई कि भारतीय किसान अधिक गरीब थे चीन के किसान से। अब मान लो सच्चाई बात है तो आप इसको रख सकते हो, ठीक ना, आर में भी आने चाहते हो कि भूत को भूत में मिला करके लिखें, पुराने समय में भी, अभी भी तो वही बात है। यहाँ पर वर कर सकते हो आप, कौन सी कर सकते हो, वर। वर माने थे, आ में हैं। People had much interest in politics, लोगों को राजनीति में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। And believed in serving the needy persons, और जरूरतमंद लोगों की सेवा करने में विश्वास रखते थे। कौन? भारतीय लोग। लोग ये सारे लोग जो थे वो विश्वास करते थे कि जरूरतमंद लोगों की सेवा करें। They wanted freedom, वो आज़ादी चाहते थे। They were impatient to remove the British imperialism, British साम्राज्यवाद को हटाने के लिए इम्पेशेंट का मतलब होता अधीर, व्याकुल, व्यग्र, व्यग्र थे वो, अधीर थे, अब हटे तब हटे। No, but she advise the Indians not to blame the Britishers for everything, और वह सलाह भी करी भारतीय को कि सब चीज़ के लिए आप ब्लेम, दोष मत लगाइए सिर्फ ब्रिटिश वासी को, ब्रिटेन में रहने वाले लोगों को, अपना भी दोष मानिए। And Indians won it by the means of non violence, लेकिन भारतीय से अहिंसा के बल पर जीत गए। They won it under the leadership of Gandhi ji, और गांधी जी के नेतृत्व के अधीन से जीते। When Pearl S. Buck visited rural villages या रूरल एरियाज, जब ग्रामीण इलाका को या ग्रामीण इंडिया को, रूरल इंडिया, ग्रामीण भारत को भ्रमण की, her experiences were sad and disturbing, उनके अनुभव दुखदाई थे, उदासपूर्ण थे, कष्टदायी थे।
The author saw poverty in Indian villages, भारतीय गांव में लेखिका ने गरीबी को देखा। The peasants were poor and they had no zeal, किसान गरीब थे, and they had no zeal, उनमें उत्साह नहीं थी, जील में उत्साह। They had become lazy, वे आलसी बन गए थे, एंड फैटलिस्ट, भाग्यवादी बन गए थे। बट दे वर सिविलाइज्ड, लेकिन सभ्य थे, एंड कल्चर्ड, संस्कृति वाले थे, सुसंस्कृत थे। दे वर रिलीजियस माइंडेड, वो धार्मिक प्रवृत्ति के थे। एंड गर्ल्स बिकेम मदर्स, लड़कियां माताएं बन जाती थी at thirteen fourteen, it means at the earliest age, लड़की का शुरुआती उम्र है ये माता बनने का, उसी में बन जाते। चूंकि अपने इंडिया में बाल विवाह ज़्यादा होती थी, छोटी छोटी लड़कियां, और बचपन में शादी नौ वर्ष, ग्यारह वर्ष, तेरह वर्ष में हो जाती थी, वो माताएं बनने कगार पर आ जाती थी, इसलिए लेखिका ने फोकस करी। आगे, they were fond of, they were fond of, ये फॉन्ड का मतलब पाया हो जाएगा, और यदि आप चाहते हैं इसको शौकीन के रूप में हम करें तो शौकीन के रूप में एफ ओ एन डी हम कर देंगे, इसको हटा देंगे। अब फॉन्ड माने पाया, अब फोंड कर देंगे तो शौकीन, तो शौकीन थे कौन सी के, सिंपल फूड के एंड क्लीन हैबिट्स के। They had a great reverence for great persons, great man, महान आदमियों के प्रति श्रद्धा भी इन लोग की बहुत बड़ी थी, रेफरेंस मीन श्रद्धा। दे वर सेल्फलेस, वे लोग निस्वार्थी थे, स्वार्थी नहीं थे, सेल्फिश नहीं थे। So their voice carried weight, इसलिए इनकी आवाज़ों में वजन होती थी। And the author saw authors was very much pleased with the Indian style of eating, लेखिका भारतीय खाने की शैली से बहुत ज़्यादा प्लीज थी, प्रसन्न थी। And the food was served on fresh green banana leaves and water in the earthen pot, और ताज़ा केला के हरे पत्ते पर में खाना और चुकिया यानी मिट्टी के बर्तन में पानी परोसा गया था। The villagers impress the authors very much, ग्रामीण लोग लेखिका को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर ली थी। शी नोटिस दैट, वो बताई कि the eldest person was respected by the youngers very much, कि सबसे बड़े लोग का आदर सत्कार छोटे लोगों के द्वारा बहुत की जाती थी। कहाँ पर? इंडिया में। एक एक बूढ़ा को देखते हो सेवा शुश्रूषा करने में लोग लगल रहते हैं, इतना रिस्पेक्ट किसी और देश में नहीं है। आइए, द ऑथर्स विजिटेड इंडिया, लेखिका ने भारत का भ्रमण की टू सी द रियलिटी, वास्तविकता को देखने के लिए। And she was shocked by the evil effect of English colonialism in India, Bharat में अंग्रेजी उपनिवेशवाद के बुरे प्रभाव को देख करके वो शोकित हो गई थी। Colonisation made Indian enervated, enervated, enervated मतलब इनर्वेटेड का मतलब पस्त कर दिया, कमजोर बना दिया, हतोत्साहित कर दिया, इनर्वेटेड।
Enervated, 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 right ना, एनर्वेटेड कर दिया था, यानी कि पस्त कर दिया था भारतीय को। The British rulers had killed the spirit of common Indian people. साधारण भारतीय, इन आम भारतीय लोगों को आत्मा को मार दिया था, स्पिरिट को, है ना। And the Indian people were treated as their slaves, उनके गुलामों की तरह समझे जाते थे भारतीय लोग, ठीक ना। बाय देम, उनके द्वारा। दे एक्सप्लॉइटेड देम, वे लोग उनका शोषण भी करते थे। And they did not work for their welfare, वे उनके कल्याण का काम नहीं करते थे बच्चे। There was unemployment in India, unemployment में बेरोजगारी, भारत में उस समय बेरोजगारी थी, सोचो आज कहते हैं बेरोजगारी, आज उतनी बेरोजगारी नहीं है, लोग कुछ ना कुछ रोजगार कर सकते हैं। उस समय ना मार्केट थी, ना इंडस्ट्री ज़्यादा थे, लोग बस कृषि कार्य पर टिके हुए थे, समझ रहे हैं ना। The author saw the things with her own eyes, लेखिका अपनी आंखों से इन सब चीज़ों को देखी। अब थोड़ी देर में बेस्ट ऑफ लक के बाद एक दूसरी क्लास में सजा देते हैं ताकि ऑब्जेक्टिव भी दस मिनट में बन जाए या पंद्रह मिनट में। आइए हम लोग लेके चलते हैं। India through a traveller's eyes, Bharat एक यात्री के नज़र में, एक यात्री के नज़र से भारत कैसा था उसको देखते हैं हम लोग, है ना। यहाँ पर ए कर सकते हो, हाँ। India through a traveller's eyes एक ऐसे है जो किसके द्वारा लिखी गई? पर्ल एस बक के द्वारा। Pearl S Buck, Pearl S Buck ने विजिट किया था इंडिया को या इंडियन पीपल को, है ना। इंडिया को विजिट किया था रियलिटी को देखने के लिए इंडिया। चलिए तीसरी क्वेश्चन है, Indian peasants were poorer than the peasants of China. भारतीय किसान चीन के किसान, किसान से अधिक गरीब थे जब तुलना करी तो। आइए तो हम लोग चाइना में मार देते हैं, है ना, चाइना बोलो है ना। Pearl S Buck spent her much time, अधिकांश समय कहाँ बिताई? चाइना में। भले वो जन्म से अमेरिकन रही, चीन में अधिकांश समय बिताई और भारत भ्रमण के लिए आई थी, सच्चाई को देखने, सच्चाई को समझने, सच्चाई को ढूंढने। आइए तो चाइना देख रहे हो ना। अगला चलो, Pearl S Buck belong to कहाँ की रहने वाली थी? अमेरिका की। तो आप अमेरिका में मारो, चलो भाई देख लो भाई, अमेरिका, नेपाल नहीं, चाइना नहीं, बांग्लादेश नहीं, चाइना देश में समय बिताई थी, ठीक ना, अमेरिका की रहने वाली थी। क्वेश्चन बढ़ाइए। Saw poverty but praise the people, चार नाम रहेगा। किसने गरीबी को देखी थी लेकिन देखते हुए भारत की बड़ाई भी की कुछ मामले में। ये तीखा मीठा है ना, जो भारतीय लोग में बड़े लोगों का आदर किया जाता था, चाव से खिलाते थे वगैरह, इनके वॉइस में, आवाज़ में वजन होती थी, कुछ अच्छाई बात भी है। इसलिए इसमें कौन देखी थी? पर्ल एस बक, छठा का पर्ल एस बक ने देखी और वर्णन करी। आइए, और पर्ल एस बक किसको एडवाइज करी थी कि सिर्फ ब्रिटिशर्स को सब चीज के लिए दोष नहीं देना चाहिए, इंडियंस को, भारतीय लोगों को। Pearl S Buck was, Pearl S Buck क्या थी? एक अमेरिकन थी। या पर्ल एस बक राइटर कैसी थी? अमेरिकन राइटर थी। आइए, चूंकि ऑप्शन को देखते हुए मारेंगे हम लोग, तो आइए आठवां, ये आठवां पूछ भी दिया है, देखते हुए आठ नौ दस लगातार पूछा है या मॉडल क्वेश्चंस में है, तो हम लोग देखते हैं कहाँ पर एक अमेरिकन राइटर थी, यानी एक अमेरिकन थी। पर्ल एस बक जानी जाती हैं अपने किसी के लिए? अपने नॉवेल्स के लिए, उपन्यासों के लिए, ड्रामा के लिए नहीं, नॉवेल्स। चलो रे भाई दसवां, Pearl S Buck taught, Pearl S Buck कौन सी यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थी भाई? चाइना यूनिवर्सिटी में, चाइना। इसको मान लो चाइना नहीं करके तुमको ऑप्शन में दे दे चाइनीज, तो भी हो गया चाइनीज यूनिवर्सिटी में या चाइना यूनिवर्सिटी में, ठीक ना, एक ही है। India through a traveller's eyes has been taken from, India through a traveller's eyes कहां से लिया गया? माई सेवरल वर्ल्ड से। तो आप इसको मारोगे, चलो बहुत कम टाइम में हो जाएगा। माई सेवरल वर्ल्ड्स, चलो जी कंप्यूटर जी आप देखो माई सेवरल वर्ल्ड्स इसी में है। The president of the General Assembly of the UNO was a woman of India. उस समय president of General Assembly UNO की प्रथम महिला जो थी प्रेसिडेंट वो भारत से थी, है ना। इनका नाम विजय लक्ष्मी पंडित, समझ रहे ना। आइए, वो इंडिया की थी। फूड को परोसा गया था ग्रीन बनाना लीफ पर, पपाया लीफ पर नहीं, दूसरा लीफ पर नहीं। आप चलो कंप्यूटर जी, बनाना लीफ, ठीक ना। पर्ल एस बक बोली कि एल्डर्स को या द एल्डेस्ट को सबसे बड़ों या बड़ों का आदर किन के द्वारा किया जाता था? अरे भाई यंगर, यंगर्स के द्वारा, छोटों के द्वारा। आइए ना छोटकन को ले लें। Pearl S Buck wrote the book after returning from India. India से लौटने के बाद कौन सी किताब लिखी थी? इंडिया के बैकग्राउंड पर कम माय बिलव्ड, ठीक ना, आओ मेरी प्रेयसी, आओ मेरी प्रेमिका नामक किताब, यही कम माय बिलव्ड, आओ भाई हम ले चलें, या कम माय बिलव्ड, यही। पर्ल एस बक इंडिया के बारे में जानती थी अपने इंडियन फैमिली किसके द्वारा? टीचर के द्वारा कि डॉक्टर के द्वारा? डॉक्टर के द्वारा। अपने फैमिली डॉक्टर से बहुत सी जानकारी ली, टीचर से नहीं, टेलर दर्जी से नहीं, इंस्पेक्टर से नहीं, बस समझ लो डॉक्टर। 16 और क्वेश्चन एक दो होंगे। इंडियंस बाय नेचर कैसे होते हैं? धार्मिक प्रवृत्ति को होते हैं भाई, ठीक ना, और वे क्लीन हैबिट और सादा भोजन, सिंपल फूड के भी और क्लीन हैबिट के शौकीन होते हैं, फॉन्ड ऑफ शौकीन। Colonization has made the Indian या इंडियंस, क्या होगा आंसर? अभी बताए थे इनर्वेटेड। इनर्वेटेड का मतलब पस्त कर दिया, पस्त या कमजोर या हतोत्साहित, हतोत, एक मिनट, हाँ, पस्त या हतोत्साहित या कमजोर कर दिया, ठीक ना, कमजोर कर दिया था भारतीय लोगों को। चलो जी 18, एक दो क्वेश्चन और है तो निकाल लो। उन्नीसवीं Pearl S Buck, Pearl S Bates नहीं, एस बक। देखो थो, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक कर दिया है।
Also worked for some time as a journalist, है ना। एच ई बेट्स भी चूंकि आपको काम किए थे जर्नलिस्ट, इसीलिए उसका टाइपिंग इसमें मार दिया होगा। तो मेनली 18 क्वेश्चन तक आपके हैं इसमें, 19 आप नहीं भी देखेंगे तो काम चल जाएगा। मेन 18 क्वेश्चन है। चलिए अब हम लोग आपसे लेना चाहेंगे विदा। इस आंसर्स को देखना चाहते हैं तो देख लें और बेस्ट ऑफ लक कि इस श्रेणी में अपने आप को रखें। धन्यवाद, बाय बाय।